हेलो दोस्तों, वेल्कम बैक टेवर चैनल हर्याना के अंदर ग्रामिन विकास विभाग के अंदर डीसी रेट कुछ विकेंसिज निकली हुई है जिसके बारे में वीडियो के मायदम से हम डिटेल में डिस्कस करने वाले है अगर आप इंटरस्टिड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो में अंतर तक बने रहें जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल के कंटेंट को चैनल की प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें क्योंकि बहुत सारा बेनिफिशल कंटेंट आपको यहाँ पे मिलने वाला है तो आईए ज्यादा समयना लेते हुए करते हैं आज का वीडियो शुरू यह देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो विभाग रहने वाला है ग्रामिन विकास विभाग यह रहने वाला है जिसको हम इंगलिस में हर्याना रूरल डेवलेमेंट डिपार्टमेंट के नाम से भी बोलते हैं तो इस विभाग के अंदर हर्याना के चार जिलों में यह विकेंसिस आई हुई है चार जिले कौन-कौन से हैं सबसे पहले है महिंदरगड है उसके बादा फत्याबाद है जजर है और कैथल है इन चार जिलों के अंदर यह विकेंसिस आवलेबल है विकेंसिस किस पोस्ट पर है तो वो मैं आपको बदा देता हूँ ओबूट्स परसन के नाम पर यह विकेंसिस है या पोस्ट का नाम आप कह सकते ओबूट्स परसन और बूर्स परसन एक ऐसा वेक्ती होता है जो कि कोई भी अगर स्कीम होती है जैसे की हर्याना के अंदर तो उससे related जो भी सिकायते आती है तो उन शिकायतों का निप्ठारा करने के लिए एक वेक्ती को वहाँ पर नियुक्त किआ जाता है जिसको हम अबूट्स परसन के नाम से जानते हैं तो ये जो महात्मा गांधी वाली जो नरीगा वाली जो स्कीम है हर्याना के अंदर इसको सुचालित करने से रिलेटिड जो भी सिकायते आती हैं उन सिकायतों को निपटारा करने के लिए जिस व्यकती को निउउखत किया जाता है उसकी यहां पर वेकैंसी इन चार जिलों के अंदर आई हुई हैं तो यहां पर जो सेलरी स्ट्रक्चर रहने वाला है इसमें क्या होता है कि पर सिकायत मतलब पर कंप्लेंड को निप्टाने का वहाँ पर प्रोविजन है जैसे कि बाइस सो पचास रुपे एक सिकायत को निप्टाने के लिए वहाँ पर उस व्यक्ति को दिये जाएंगे और मैकसिमम सेलरी उसकी रहने वाले है यहाँ पर 45,000 रुपीज मैकसिमम सेलरी है यहाँ पर मिलने वाले है और उसका जो टाइम पियर्ट रहेगा kontrect का यहाँ जो DC rate का जो कोंटरेक्ट होता है वो रहने वाला है दो साल दो साल के बाद उसको फ्रदर दो बार extend किया जा सकता है based on the requirement of the department तो यह यहाँ पे salary structure रहने वाला है और time period मैंने आपको बता दिया है age limit का कोई यहाँ पे up to 62 और 65 age limit है maximum age limit age limit तक के विक्ति भी apply कर सकते हैं हाँ साथ में इसमें जो है 10 साल का experience भी मांगा गया है जैसे कि public ad या इस तरह के department होते हैं तो वहां उस से related experience यहाँ पे मांगा गया है जहां पर आपने लोग लोगों से related काम किया हो means लोगों के जो सिकायते होती है या उन से related जो भी काम होते हैं उस तरह का field में अगर आपने काम किया हुआ है तो आप apply कर सकते हैं और रही बात qualification की तो at least graduate candidate वहाँ पे होना चाहिए अगर आप इस post के लिए apply करना चाहते हैं तो अब apply कैसे करना है apply करने के लिए एक application form है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ वीडियो के मैदम से उस application form को आपको फिल करना है और इस यह जो advertisement जब परकासित हुई है 13 June को यह परकासित हुई है 13 June से 21 दिन के अंदर अंदर आपको उस application form को जो है deposit करवाना है कहां पे वो यह address दिया गया है गरामिन विकास विभाग हर्याना का कारियल्या है 30 बेज बिल्डिंग तिसरी मंजिल सेक्टर सतरा सी चंडिगर्ड यहां पर आपको इसको जो है deposit करवाना है या फिर इसको deposit करवाने के अतरिक्त आपको क्या करना है इसको scan करके scan करके इसकी जो PDF है उसको भी इस email ID पर भी आपको send करना है जो की है drd at the rate of hry.nic.in इस पे भी आप भेज सकते हैं ठीक है और यह इसकी website रहने वाली है इस website की माइदम से भी आप इस advertisement को देख सकते हैं या इसका जो PDF जो है जिसमें total information दी हुई है कि और बूट्स परसन की roles and responsibility क्या क्या होती है और उसको क्या क्या काम करने पड़ते हैं क्या salary जैसा की मैंने आपको बताया तो वो सारी PDF में दी हुई है उसका link आपको description box मिल जाएगा वहाँ से जाके आप इसको check out कर सकते हैं इसके अतरीक इसका selection procedure रहेगा selection procedure में कोई भी written exam नहीं है directly interview based पर आपका selection इसमें रहने वाला है एक committee जो है वो prepare बनाई जाती है सरकार के माइदम से और सरकार के माइदम से जो committee है वही candidates का interview लेती है और depending on the interview वो उनको select करते हैं तो basic drills मैंने बता दी है अब आपको application form में दिखा देता हूँ यह देखिए यह इसका application form है जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है application format for obats man ठीक है applied for the district जिस जिले के लिए आप apply करना चाहते है वो है उसके बाद आपको यहाँ पना passport size photograph भी attach करना है जो कि attested होना चाहिए self attested भी आप लगा सकते है personal information से आपको fill करनी है उसके बाद professional information आपकी qualification क्या है आपका work experience क्या है कहाँ पर आपका experience है इस सारी चीज़े हैं आपको fill करनी है और इस form को जो कि मैंने आपको address बताया था तो उस address पर इसको भेज देना है email के मैधम से भी और by post, speed post या by fare hand आप इसको deposit करवा सकते हैं इसके अतरिक इसका जो PDF है advertisement का जहां पर बहुत सारी detail दी गई है इससे related वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखिए यह इसकी जो है यह इसकी जो है PDF advertisement है जो कि Ministry of Rural Development महात्मा गांधी नरेगा डिविजन की तरफ से इसको notify किया गया है तो इसके अंदर बहुत सारी details है Obert's person की जो post है उसके regarding salary structure भी दिया गया है जैसे कि मैंने आपको बताया था maximum salary 45,000 रहने वाली है और भी इसमें जो भी instructions है Obert's man को लेकर वो सारी चीज़े यहां पर दी गई है कि कैसे selection procedure रहने वाला है क्या qualification है क्या experience मांगा गया है तो सारी चीज़े आप यहां से check out कर सकते हैं तो basic details मैंने बता दी है होप आपको यह सब समझ आ गया होगा तो आज कि वीडियो में इतना ही एक ऐसी ही नए वीडियो नए content के साथ फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई जै हिंद जै भारत